हेलो सी एस्पिरेंट्स, कैसे हो आप लोग? मस्त हो, शानदार हो, जबरदस्त हो। आज बात करने आया हूं आप लोगों से कि आप लोगों का अगर अभी तक तैयारी शुरू नहीं हुआ है जून 2024 के लिए और करना चाहते हो तो क्या करना पड़ेगा। दोनों ही तरीके से बात करते हैं। जो बच्चे सेल्फ स्टडी के साथ तैयारी करना चाहते हैं, पहली बार पढ़ाई कर रहे होंगे या फिर कई बार कोचिंग ले चुके हैं, फिर लग रहा है कि यार अब तो खुद से ही कर लेंगे, तो सेल्फ स्टडी करना चाहते हैं वो वाले बच्चे। दूसरे बच्चे जिनको कोई कोचिंग की जरूरत है, पहले बात करेंगे किन बच्चों को सेल्फ स्टडी करने से बन जाता है और किन बच्चों को कोचिंग की जरूरत पड़ेगी पड़ेगी, इस पे बात कर लेते हैं। फिर बात करेंगे कि आपको किन किन चीजों पे ध्यान रखना है, ठीक है। सबसे पहले अगर आप सेल्फ स्टडी वाले बच्चे हो, सबसे पहले अगर आप सेल्फ स्टडी वाले बच्चे हो तो आप में कुछ खास चीजें होनी चाहिए। पहली चीज, आप अपना टाइम मैनेज करना जानते हो। मुझे पता है कि मुझे किस सब्जेक्ट पे कितना टाइम देना है। मेरा पेपर नंबर वन अकाउंट्स आसान है, मेरे को आता है, मैं सिलेबस रिव्यू कर रहा हूं, मैं इस पे इतना समय दूंगा, इसकी इतनी प्रैक्टिस करूंगा, मुझे क्लियर है। लो पहली बार पढ़ रहा हूं, मेरी इतनी इंग्लिश भी अच्छी नहीं है, इतनी टर्म्स याद नहीं रहती है, इसमें मैं ज्यादा फोकस करूंगा। मैथ्स यार थोड़ा सा डिफिकल्ट है, यहां पर थोड़ी सी स्ट्रैटेजी अलग है, मुझे शायद ट्रिक्स समझनी पड़ेंगी, मैं उस पर फोकस करूंगा। फोर्थ इको, यार थोड़ा सा इंटर वाला भी डाल दिया है तो इस पे फोकस दूंगा, हाँ थोड़ा कम टाइम में भी मैनेज कर सकता हूं। ऐसे करके जो भी आपको लगता है अपना खुद का टाइम बना के मुझे जरूर कमेंट में बताना भाई, हो सकता है मैं हेल्प कर पाऊं। सेकंड, सेल्फ मोटिवेशन। देखो क्या होता है, जब कोचिंग के साथ रहते हैं ना तो इंसान को मोटिवेट करने के लिए टीचर बोलता है, कभी डांट देगा, कभी प्यार से बात कर लेगा, कभी शायरी सुना देगा, तो मोटिवेट रखेगा थोड़ा, बच्चे बच्चे भी साथ में होते हैं तो एक बना रहता है एनवायरनमेंट। सेल्फ मोटिवेशन खुद से लाने का एक सही तरीका है, एक डिसिप्लिन्ड एनवायरनमेंट में जाके पढ़ाई करो, जैसे लाइब्रेरी में बैठ के पढ़ेगा, या फिर दो चार लोग ऐसे हों जो तुम्हारी तरीके से पढ़ाई कर रहे हैं और पूरे मोटिवेशन के साथ पढ़ाई कर रहे हैं, उनके साथ बैठ के पढ़ो। किसी कोचिंग को फॉलो करो कि वो किस हिसाब से अपना सिलेबस चला रहे हैं, उसको फॉलो करो, मैं उससे पीछे तो नहीं आ रहा। तो टारगेट बेस्ड स्टडी रहेगी ना तो सेल्फ मोटिवेशन रहेगा। अपने टारगेट्स बनाओ, टारगेट्स बनाओ मतलब कि भाई मैं इतने टाइम में इतना काम कर लूंगा, इतने टाइम में इतना चैप्टर कवर कर लूंगा, मेरे को इतनी बार रिवाइज करना है, ये बनाओ। मुझे बताना जरूर अगेन कि कैसा प्लान कर रहे हो। थर्ड, डिसिप्लिन। सबसे बड़ी दिक्कत सेल्फ स्टडी में आती है कि भाई मैं डिसिप्लिन्ड हूं या नहीं। अगर आप डिसिप्लिन्ड हो तभी ये ऑप्शन आपके काम का है। सर डिसिप्लिन मतलब क्या आप सेल्फ स्टडी 10 से 12 घंटे कर सकते हो? यार मटेरियल मैं झूठ नहीं बोलूंगा, सच बोलूंगा, आपको यूट्यूब पे भरा हुआ मिलेगा, कहीं पे भी जाओगे यूट्यूब पे कंटेंट मिल जाएगा। हो सकता है प्रैक्टिस करने के क्वेश्चंस इतने ना मिले, हो सकता है कोई आपका डाउट सॉल्व करने के लिए ना मिले, हो सकता है कहीं पे फंस जाओ तो उसका वीडियो सॉल्यूशन आपको एग्जैक्ट उतना टाइप का ना मिल पाए, कोई आपको डिटेल में समझा ना पाए, बट कंटेंट मिल जाएगा। हमने भी दे रखा है और आगे भी देते रहेंगे, ठीक है। अप्रैल में हम चाणक्य 2.0 भी लेकर आएंगे, ठीक है। चाणक्य के अंदर में बहुत सारा कंटेंट वहां से मिल जाएगा। अभी और कंटेंट आता रहेगा और कंटेंट आता आने वाला है। थोड़ा सा इस अटेम्प्ट में यह है कि जो नया सिलेबस है उसका कंटेंट कहीं नहीं मिलेगा, बट टेंशन मत लो, उसकी तैयारी जब तक करने पर आओगे आपको यहीं पर हम शायद कंटेंट दे दें, हो सकता है। बट अगेन मैंने बताया ना, बहुत सारी चीजें हैं जो हो सकता है आप में ना हो, तो आप ये काम मत करना, फालतू का छह महीना बर्बाद कर लोगे। बट अगर लगता है कि हाँ ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, मेरे लिए बना है। अब अगर तुमको जून 2024 की तैयारी करनी है और कोचिंग से जाना है, कहीं से भी कोचिंग लो, क्या चीजें चेक करनी है, सेकंड क्या चीजें चेक करनी है और उसको कैसे मैनेज कर सकते हो। पहली चीज यार, मेरा जो कोर्स है वो उनका अभी तैयारी शुरू हो चुका है, काफी जगह पर आप मैक्सिमम जगह पर देखोगे बैच स्टार्ट हो गए हैं, ठीक है। कितना गैप है उसको चेक कर लिया, ठीक है। क्या मैं उसके अंदर में गैप को कवर कर पाऊंगा अगले 15 से 20 दिन या एक महीने में, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल हमने अपना बैच 10 जनवरी से शुरू किया था, आप जिस भी दिन ये वीडियो देख रहे होंगे तो उसके बीच में आपको दिखेगा गैप है यार, यहां पर 15-20 दिन का गैप हो रखा है। तो आपको क्या करना है, आपको देखना है कि यार क्या मैं इसको 1.5x की स्पीड पे देख पाऊंगा, क्योंकि लाइव पढ़ने का अलग मजा है और आपका लाइव पढ़ने में डाउट ज्यादा क्लियर होते हैं, ये बात की मैं क्लैरिटी से बोल सकता हूं, ठीक है। पहली चीज ये चेक करने का, आप लाइव जाके कहीं ऑफलाइन भी पढ़ रहे हो तो वहां पे भी ये चीज चेक कर लेना। सेकंड, आपको मेक श्योर करना है कि अपना स्केड्यूल बहुत स्मार्टली प्लान करो। भाई होमवर्क करना कहां पर है, कॉलेज में कर सकता हूं क्या, क्योंकि कुछ ना कुछ साथ में कर रहा होगा बच्चा, है ना। या फिर मैं स्कूल में हूं तो क्या स्कूल में मैं दोनों चीजें मैनेज कर पा रहा हूं क्या, दोनों चीजों को चेक करो। यस, क्या दोनों चीजों को कर पा रहा हूं, ये बहुत जरूरी है चेक करना। सेकंड, आपको प्रायोरिटीज देखनी है। भाई मेरा अगर बोर्ड प्रायोरिटी है तो यहां की मैं क्लासेस देख लूंगा तब भी मेरा काम चल जाएगा, मेरे पास इतना टाइम नहीं है सेल्फ स्टडी करने का, मेरे पास इतना टाइम नहीं है सेल्फ स्टडी करके एक एक चीज को खुद से समझने में बहुत टाइम लगता है, टीचर समझाएगा जल्दी समझ जाऊंगा। तो प्रायोरिटीज आपको देखनी पड़ेगी अपनी। थर्ड, क्लास प्लस होमवर्क का एक शेड्यूल बनाना पड़ेगा। होमवर्क सारा नहीं कर पाया, जितना कर पा रहा हूं थोड़ा थोड़ा कर लूंगा, मैं बाद में कब मैनेज करूंगा, मेरे बोर्ड्स एग्जाम भी आ रहे हैं, मेरे कॉलेज के एग्जाम भी चल रहे हैं, तो जो बैकलॉग कवर होगा मैं उसको स्मार्टली मैनेज करूंगा। यहां पे कोचिंग में आपको एक्स्ट्रा एडवांटेजेस क्या मिलती है, पहली एक्स्ट्रा एडवांटेज मिलती है कि भाई कोचिंग में एक गाइड करने के लिए टीचर बैठा हुआ है, डाउट सॉल्व करने के लिए पोर्टल मिल जाता है, आपको हेल्प मिल जाती है with the help of yes your एक अच्छी खासी जो बच्चों की ग्रुप बने होते हैं, है ना, वहां से आपको एक अच्छा मोटिवेशन मिल जाता है, आपको पता चल जाता है टेस्ट के थ्रू से आप कैसा परफॉर्म कर रहे हो। तो ये सारी एक एडिड एडवांटेज रहती है। Now you have to decide कैसे करना है। मैं अगेन बोलता हूं, ये बच्चा भी पास होता है, ये बच्चा भी पास होता है, आप पे निर्भर करता है आप कैसे तैयारी करना चाहते हो। डिसाइड करो और अभी से तैयारी शुरू करो। अभी भी पांच महीने बाकी है ऑलमोस्ट, है ना, साढ़े चार से पांच महीने का गैप है।
आप चाहोगे अभी से तैयारी शुरू करके दो बार रिवाइज कर सकते हो। मेक श्योर करना है तीन महीने में सिलेबस जरूर कंप्लीट करना है, ताकि बाद में रिवीजन का टाइम, टेस्ट देने का टाइम ज्यादा रहे, ताकि एक्यूरेसी स्पीड बढ़ा सके, जो चीजें याद नहीं रहती है उसको याद कर सके। इस पे फोकस करोगे तो मैं गारंटी देता हूं दोनों में से किसी मोड पे भी जाओ, अपने ऊपर में काम करोगे, पक्का से पास होगे और जून 2024 के बाद इंटर में एडमिशन लोगे। ठीक है भाई, चलते हैं, टेक केयर, बाय बाय, अलविदा। अगर समझ में आई ये बात तो फॉलो करो। चलिए।